हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। उम्मीद है आप सभी लोग ठीक होंगे। आज हमारे पास है Infinix Smart 4। आज इस वीडियो में इस फोन में टॉप 50 प्लस Hidden Features या Tips & Tricks आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। अगर आपके पास ये फोन है या आप ये फोन बाय करने के लिए जा रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो को last तक जरूर देखना। सबसे पहला जो फीचर्स है, किसी भी ऐप पर आप टैप करके रखिए। मैं यहाँ पे यूट्यूब के ऊपर टैप करके रखा हूँ। दोस्तों आप YouTube के अंदर ना जाके डायरेक्टली ये सारे शॉर्टकट में बहुत आसानी से जा पाओगे। नोटिफिकेशन सेंटर में चलिए, यहाँ पे बहुत सारे शॉर्टकट देखने को मिलता है। फ्लैश लाइट, दोस्तों यहाँ पे 360 फ्लैश लाइट दिया है। फ्लैश लाइट के ऊपर अगर आप टैप करके रखोगे तो यहाँ पे फ्रंट में भी दोस्तों आप फ्लैश लाइट जला सकते हो। काफी अच्छा फीचर्स है। उसके साथ दोस्तों यहाँ पे 360 फ्लैश लाइट भी है, मतलब दोस्तों फ्रंट साइड की तरफ फ्लैश लाइट तो जलेगा, साथ में दोस्तों बैक साइड की तरफ जो फ्लैश लाइट है वो भी जलेगा। तो दो फ्लैश लाइट एक साथ आप ऑन कर पाओगे। वन हैंड मोड दिया गया है। दोस्तों ये जो स्क्रीन है ये बहुत बड़ा स्क्रीन है। अगर आपके हाथ थोड़ा छोटा है, अगर आप एक हाथों में यूज करना चाहते हो तो वन हैंड करके यूज करना काफी अच्छी तरीके से यूज कर पाओगे। इसमें टैप करने के बाद दोस्तों इस साइड में आ जाएगा और स्क्रीन को बड़ा करने के लिए इस क्रॉस में टैप कर दीजिए, बड़ा हो जाएगा स्क्रीन। बाइक मोड देखने को मिलता है। दोस्तों यहाँ पे काफी अच्छा फीचर्स दिया है। यहाँ पे दोस्तों जब आप बाइक वगैरह चला रहे हो तब दोस्तों इस बाइक मोड को इनेबल कर देना, तब दोस्तों कोई भी कॉल वगैरह या मैसेजेस वगैरह आएगा तो आपके हिसाब से आप मैनेज भी कर पाओगे क्या रिप्लाई वगैरह देना है। व्हाट्सएप मोड को यूज करोगे दोस्तों, जब आप व्हाट्सएप मोड को यूज करोगे तब दोस्तों इंटरनेट सिर्फ व्हाट्सएप ही यूज करेगा, दूसरा थर्ड पार्टी कोई भी ऐप यूज नहीं करेगा आपका इंटरनेट। साइलेंट स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखने को मिलता है। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आपके हिसाब से आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर पाओगे, साइलेंट या वॉइस। अगर आप वॉइस करना चाहते हो तो वॉइस में टैप करने के बाद दोस्तों स्टार्ट स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर देना, जो स्क्रीन है वो रिकॉर्ड करना शुरू कर देगा। तो आपके हिसाब से दोनों में से एक को आप चुन पाओगे। फोकस मोड देखने को मिलता है। जब आप ऑफिस में काम वगैरह कर रहे हो तब दोस्तों बहुत सारे नोटिफिकेशन वगैरह आपको डिस्टर्ब करता है, तो यहाँ पे आके दोस्तों ये जो फोकस मोड है इसको इनेबल कर देना, यहाँ पे टर्न ऑन कर देना। मैं यूट्यूब के ऊपर फोकस मोड करता हूँ दोस्तों, आप देखोगे यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, आप यूट्यूब को यूज़ नहीं कर पाओगे जब तक फोकस मोड इनेबल रहेगा और कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह भी नहीं आएगा। तो आपके हिसाब से कुछ भी ऐप के ऊपर आप फोकस मोड को इनेबल कर पाओगे। यहाँ पे कास्ट का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। बेसिकली दोस्तों आपके जो फोन का स्क्रीन है वो थर्ड पार्टी किसी भी कंप्यूटर या लैपटॉप में दिखाना चाहते हो तो यहाँ पे कास्ट को इनेबल करके बहुत आसानी से दोस्तों शेयर कर पाओगे आपके स्क्रीन, मोबाइल के स्क्रीन को। होम स्क्रीन में अगर आप दो फिंगर से पिंच करोगे नीचे की तरफ बहुत सारे शॉर्टकट खुल के आ जाएगा। वॉलपेपर तो आप सभी लोगों को पता है। विजेट्स में जाने के बाद दोस्तों तरह तरह की शॉर्टकट है, आपको जो शॉर्टकट पसंद है वहां पे टैप कर दीजिए और वो होम स्क्रीन में आ जाएगा। मेनू में चलिए दोस्तों, यहाँ पे हाइड ऐप का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे मोर में क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ भी ऐप को आप हाइड कर पाओगे। मान लो दोस्तों मैं क्रोम को हाइड करता हूँ, यहाँ पे दोस्तों आप देखोगे आपको कोई भी दोस्तों क्रोम नहीं यहाँ पे नहीं दिखाई देगा। आप यहाँ पे देख लीजिए क्रोम दोस्तों यहाँ पे नहीं दिखाई देगा। तो उसको अनहाइड करने के लिए दोस्तों फिर से दोस्तों मेनू में जाने के बाद हाइड में चलिए और यहाँ पे मोर में चलिए, यहाँ पे अनसिलेक्ट कर दीजिए। अभी दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ क्रोम आपको यहाँ पे दिखाई देगा, यहाँ पे क्रोम आ गया है। तो आपके हिसाब से कुछ भी ऐप को आप हाइड कर पाओगे। जेस्चर सेटिंग दिया है, बहुत सारे जेस्चर्स यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलता है। स्लाइड अप ऑन लॉन्चर करोगे तो ऐप ओपन हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो स्लाइड डाउन करोगे तो क्विक सर्च खुल के आ जाएगा। स्वाइप अप विथ टू फिंगर करोगे तो हाइट ऐप खुल के आएगा। बेसिकली दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ, इस तरह करोगे तो हाइट ऐप खुल के आ जाता है। तो आपके हिसाब से दोस्तों ये सब कुछ आप मैनेज कर पाओगे और यहाँ पे दोस्तों आपके सेटिंग को बदल भी पाओगे। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे हाइट ऐप है, आप स्टार्ट ऐप या वॉइस सर्च या क्विक सर्च को इनेबल कर पाओगे बहुत आसानी से। दोस्तों जब आप ऐप ड्रॉयर में जाते हो तब दोस्तों बैकग्राउंड दोस्तों ब्लर नहीं होता है और अजब सा फील देता है। बैकग्राउंड में जो इमेज है वो दिखाई देता है। बैकग्राउंड को ब्लर करने के लिए दोस्तों फिर से होम स्क्रीन के मेनू में चलिए और यहाँ पे आदर्श सेटिंग में आने के बाद दोस्तों इस ब्लर में क्लिक कर दीजिए। अभी दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे बैकग्राउंड ब्लर आपको दिखाई देगा। होम स्क्रीन में अगर आप ऊपर से स्वाइप करोगे तो ग्लोबल सर्च खुल के आता है। यहाँ पे दोस्तों आप कुछ भी सर्च कर पाओगे, चाहे वो ऐप के बारे में या मैसेजेस के बारे में, कुछ भी दोस्तों यहाँ पे आके सर्च कर पाओगे। चलिए दोस्तों सेटिंग में सेटिंग में भर भर के फीचर्स देखने को मिलता है। सबसे पहले नेटवर्क एंड इंटरनेट में चलिए, उसके बाद वाईफाई में चलिए, उसके बाद वाईफाई परफॉर्मेंस में चलिए। यहाँ पे आने के बाद turn on wifi automatically. Basically दोस्तों आपके घर के आसपास बहुत सारे वाईफाई है, आप एक वाईफाई के साथ कनेक्ट हो और उसका स्पीड कम है, अगर दूसरे वाईफाई के साथ आप आगे कनेक्ट हुए थे तो ऑटोमेटिकली दोस्तों इस वाईफाई के साथ डिस्कनेक्ट होकर दूसरे वाईफाई के साथ कनेक्ट कर लेगा जिसका स्पीड ज़्यादा होगा। यहाँ पे auto switch to mobile data, मतलब दोस्तों आपके वाईफाई में अगर स्पीड कम है तो ऑटोमेटिकली दोस्तों मोबाइल डाटा में स्विच कर देगा। जब आप न्यू फोन खरीदते हो यहाँ पे बैटरी का परसेंटेज दिखाई नहीं देता है, तो उसको इनेबल करने के लिए दोस्तों बैटरी में चलिए, यहाँ पे दोस्तों दिखाई देगा बैटरी का परसेंटेज, तो इसको इनेबल कर देना और यहाँ पे दिखाई देगा बैटरी का परसेंटेज कितना परसेंट बैटरी है। डिस्प्ले में चलिए, यहाँ पे आई केयर का ऑप्शन दिखाई देगा, इसको टर्न ऑन कर देना। ज्यादातर दोस्तों इसको मैं रातों में यूज करता हूं, अगर आप इसको रातों में यूज करोगे तो आपके आंखों को दर्द नहीं पहुंचेगा। आपके हिसाब से इसका कलर भी आप एडजस्ट कर पाओगे और यहाँ पे शेड्यूल भी दिया गया है, आपके हिसाब से दोस्तों आप यहाँ पे शेड्यूल कर देना। मैं अभी Tips & Tricks बता रहा हूँ इसीलिए दोस्तों व्हाइट रखता हूँ। डार्क मोड है, इसको इनेबल करने के बाद दोस्तों आपके जो फोन का थीम है वो बिल्कुल डार्क हो जाएगा। चाहे आप कॉल में चलिए या मैसेजेस में, कुछ भी दोस्तों कुछ भी ऐप खोलोगे सब कुछ दोस्तों डार्क यहाँ पे दिखाई देगा। बहुत सारे लोगों को ये जो छोटा छोटा वर्ड है वो दिखाई नहीं देता है, तो यहाँ पे फ्रंट साइज में आने के बाद लार्ज कर दीजिए और ये जो लेटर है ये थोड़ा बड़ा हो जाएगा। नॉच एरिया डिस्प्ले में चलिए दोस्तों, बहुत सारे लोगों को दोस्तों ये जो वाटर ड्रॉप नॉच है ये पसंद नहीं है, उन लोगों के लिए दोस्तों यहाँ पे हाइट एरिया कर देना। दोस्तों ऊपर की तरफ जो नॉच है वो ढक जाएगा और आपको पता नहीं चलेगा कि यहाँ पे वाटर ड्रॉप नॉच है कि नहीं। तो आपके हिसाब से दोस्तों आप इसको मैनेज भी कर पाओगे। लॉक स्क्रीन डिस्प्ले में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे लॉक स्क्रीन में चलिए और यहाँ पे दिखाई देगा शो ऑल नोटिफिकेशन कंटेंट। मतलब दोस्तों लॉक स्क्रीन में अगर आप नोटिफिकेशन दिखाना चाहते हो तो ऊपर की तरफ जो ऑप्शन है उसको इनेबल करके रखना, वरना दोस्तों डोंट शो कर देना, कुछ भी नोटिफिकेशन लॉक स्क्रीन में दिखाई नहीं देगा। सिस्टम नेविगेशन में चलिए दोस्तों, यहाँ पे जेस्चर्स का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे टैप करने के बाद दोस्तों ये जो जेस्चर्स है वो इनेबल हो जाएगा। अगर आप नीचे से स्वाइप करते हो तो होम स्क्रीन में आ जाओगे, अगर स्वाइप करके टैप करके रखोगे तो रिसेंट मेनू में आ जाओगे, अगर आप इस साइड से स्वाइप करोगे या इस साइड से स्वाइप करोगे तो बैक हो जाएगा। मैं अभी टिप्स एंड ट्रिक बता रहा हूँ, इसीलिए दोस्तों बटन रहने देता हूँ। यहाँ पे बटन का मोर ऑप्शन में जाओगे दोस्तों, ये जो बैक बटन है इसको आप इधर भी लेकर आ सकते हो यहाँ पे टैप करने के बाद। लेकिन दोस्तों ये जो ऑप्शन है ये मुझे बहुत पसंद आता है। स्टोरेज में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको दिखाई देगा कितना रैम फ्री है और कितना इंटरनल मेमोरी फ्री है, तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। सिक्योरिटी में चलिए दोस्तों, यहाँ पे फाइंड my device दिखाई देगा। यार ये मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट फीचर्स है। यहाँ पे जो वेबसाइट है इस वेबसाइट में जाने के बाद आपके फोन में जो ईमेल आईडी है वो देकर यहाँ पे साइन इन करके रख देना। अगर कभी भी आपके फ़ोन गुम हो जाता है तो इस वेबसाइट में जाके उस ईमेल आईडी के जरिए आपके फ़ोन को बहुत आसानी से ढूंढ पाओगे। स्मार्ट पैनल देखने को मिलता है। बेसिकली दोस्तों ये ऑफ रहता है, इसको इनेबल करना पड़ता है। होम स्क्रीन में इस साइड से अगर आप स्वाइप करोगे बहुत सारे शॉर्टकट खुल के आ जाएगा। स्क्रीन शॉट, क्लीनर, आप यहाँ पे लॉक स्क्रीन, स्क्रीन रिकॉर्डिंग वगैरह, यहाँ पे बहुत सारे ऐप भी है। एडिट में क्लिक करने के बाद दोस्तों बहुत सारे शॉर्टकट को आपके हिसाब से आप यहाँ पे मैनेज भी कर पाओगे। यहाँ पे बैकग्राउंड अगर मैं टैप करता हूँ तो इस साइड में आ जाएगा, माइनस करने के बाद दोस्तों इस साइड में आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों बी लाइन में आने के बाद बहुत सारे ऐप देखने को मिल जाएगा। आपके हिसाब से कुछ भी ऐप को आप ऐड भी कर पाओगे। हुई ना कमाल का फीचर। एक्शन एंड जेस्चर्स दोस्तों यहाँ पे दिखा रहा है टेपिंग वाइक, मतलब दोस्तों डबल क्लिक टू ओपन और क्लोज द स्क्रीन, मतलब दोस्तों लॉक स्क्रीन में अगर आप डबल टैप करोगे तो स्क्रीन का जो लाइट है वो वाइक अप हो जाएगा। फ्लिप म्यूट, बेसिकली दोस्तों किसी भी इनकमिंग कॉल वगैरह आ रहा है तो इस तरह फ्लिप कर दीजिए और वो जो कॉल है वो दोस्तों म्यूट हो जाएगा। यहाँ पे take screenshot with three finger, मतलब दोस्तों आप यहाँ पे थ्री फिंगर से स्क्रीनशॉट भी ले पाओगे। यहाँ पे ट्यूटोरियल दिखा रहा है और यहाँ पे लॉन्ग स्क्रीनशॉट भी ले पाओगे। यहाँ पे टैप करने के बाद आपके हिसाब से आप लॉन्ग स्क्रीनशॉट भी ले पाओगे। काफी अच्छा फीचर्स है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद शेयर, एडिट, डिलीट यहाँ से आप बहुत आसानी से कर पाओगे। और दोस्तों ये था Infinix Smart 4 का 50 प्लस Hidden Features या टिप्स एंड ट्रिक। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करके बेल आइकन बजाने टाइम ऑल में जरूर क्लिक करना। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में। तब तक हमारे साथ बोलते रहिए भारत माता की जय।